नमस्कार मैं हूँ अमन शुकला आप देख रहे हैं वीके न्यूस जैंपी आपने अब तक गलियों, खेतों, घर की छतों और स्टेडियम में क्रिकेट मैच होते देखा होगा लेकिन नाले में खेले गये क्रिकेट मैच के गवाह नहीं बने होगे लेकिन मध्यपरदेश के इन दोर में नाले में मैच खेला गया, ये मैच विधायक बनाम प्रशासन की टीमों के बीच हुआ, सुबा नौ बजे से विधायक महेंदर हाडिया और कलेक्टर मनी सिंग की टीम के बीच मुकाबला हुआ, इस दोरान इलाके के कई बड़े अधिका भी मौके पर मौझूद थे, पहले टॉस हुआ, प्रशासन की टीम ने टॉस जीता और फिल्डिंग करने का निर्ने लिया, जिसके बाद बिधायक की टीम की तरफ से सांसस शंकर लालवानी और बिधायक महेंदर हाडिया ओपनिंग के लिए मैदान में उतरे, बिधायक की कैच सभायुक्त पावन शर्मा की हाथों से छूट गया था, नहीं तो बिधायक जी क्लीन बोर्ड होने की बजाए पहले ही कैच आउट हो चुके होते, जिसके बाद बिधायक की टीम ने 5 ओवरों में 55 रन बनाते हुए परशासन की टीम को 56 रनों का लच्छ दिया, लेकिन जैसे राष्टिय या अंतर राष्टिय मैचों में आखरी के ओवरों में सस्पेंस आता है, वैसे ही इस नाला किर्केट में भी हुआ, क्योंकि परशासन की टीम भी सिर्फ 55 रन बना ही पाई और मैच अंतर में ड्रा हो गया, आपको बता दे कि पहले इस नाले में गंदगी पसरी थी, बदबू से लोग परिशान थे, जिसके बाद इंदौर नगर निगम ने लोगों की मदद से नाले को साफ करा है, अब नाले का सूरत हाल पूरी तरह से बदल चुका है, अब यहां बदबू और गंदगी दूर दूर तक नहीं दिखती, स्वच्छता का संदेश देने के लिए ही जन प्रतिनी दियों और अपसरों के बीच नाले में क्रिकट मैच का आयूजन किया गया था, यह काम इंदौर नगर निगम के नदी नाला सफाई अभ्यान के तहत संबह हो पाया है, नगर निगम ने इस नाले के सभी आउटफॉल को ड्रेनेज लाइन से जोड़ दिया है, अब पूरे छेतर के ड्रेनेज आउटफॉल यहां से आजाद नगर तक डाली के ड्रेनेज लाइन से गुजरेंगे, और इस पूरे छेतर में कहीं कोई गंदगी नहीं दिखाई दीती है, यह काम लंबे समय से चल रहा था, नाले की दिवारों पर रंगा को शेयर करें, साथी ख़बर कैसी लेगी को कमेंट बॉक्स में लिकर ज़रूर बताएं, और मध्य परदेश से जुड़ी तमाम ख़बरे देखने के लिए, देखते रहे हैं विकनी जैंपी, धन्यवाद.